नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी विषय के अंतर्गत व्याकरण पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है हमारा samas, पाठ samas, जिसे अंग्रेजी में कंपाउंड कहते हैं। शब्द निर्माण के क्रम में नए शब्दों की रचना दो स्वतंत्र शब्दों के मेल से भी हो सकती है, जैसे घुड़दौड़, घोड़ा प्लस दौड़, घोड़ों की दौड़। डाक गाढ़ी, डाक प्लस गाढ़ी, डाक के लिए गाढ़ी। राजमहल, राजा प्लस महल, राजा का महल। तो उपयुक्त उदाहरणों में शब्दों अथवा पदबंधों को संक्षिप्त करके नए शब्द बनाए गए हैं। इस प्रकार शब्दों की रचना की विधि को samas कहते हैं। samas का क्या अर्थ है? samas का अर्थ है संक्षेप, मतलब छोटा, अर्थात अनेक शब्दों को जोड़कर उन्हें संक्षिप्त करके छोटा बना लेना ही samas कहलाता है। अभी हमने उदाहरणों से स्पष्ट किया कि samas रचना में सामान्यतः दो पद शब्द होते हैं। पद का अर्थ होता है शब्द। दो शब्द होते हैं, जैसे इन उदाहरणों में घोड़ा, डाक और राजा पहला अथवा पूर्व पद है और दौड़, गाढ़ी तथा महल उत्तर पद है। samas रचना से बना हुआ पद समस्त पद कहलाता है। इन्हें सामासिक पद भी कहते हैं। अतः कहा जा सकता है, अभी हम इसकी परिभाषा देखते हैं। परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक शब्दों को संक्षिप्त करके नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को samas कहते हैं। फिर से ध्यान दीजिए, परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक शब्दों को संक्षिप्त करके नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को samas कहते हैं। अब हमारे मन में विचार आता है samas विग्रह। samas विग्रह क्या है? samas विग्रह भी आपके एग्जाम में आता है। अभी हमने अब samas के बारे में पढ़ा, अब हम samas विग्रह के बारे में पढ़ेंगे। समस्त पद या सामासिक पद के सभी पदों को अलग-अलग करना samas विग्रह कहलाता है। सामासिक पद का विग्रह होगा सेना का पति, सेनापति। सेनापति सामासिक पद है, इसका विग्रह होगा सेना का पति। अब हम samas के भेद के बारे में दूसरी वीडियो में पढ़ेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।